दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो महँगी इंसुलिन आती है, देखो मार्केट में तीन तरह इंसुलिन आती है। सबसे पहले आती है ह्यूमन इंसुलिन, जो कि मार्केट में आती है Mixtard thirty seventy, Humisulin thirty seventy, Insuman twenty five seventy five and Insugen thirty seventy. ये मार्केट में, या वोसलिन थर्टी सेवेंटी, ये ह्यूमन इंसुलिन है। इसका करीब एक रिफिल पड़ता है करीब थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास का, जिसमें तीन सौ यूनिट होता है, या एक वाल पड़ता है जो करीब पड़ता है वन फिफ्टी यूनिट के आसपास होता है। इससे एडवांस फॉर्म आता है, उसे बोलते हैं हम लोग एनालॉग प्रीमिक्स इंसुलिन, जो मार्केट में आता है ह्यूमालॉग मिक्स के नाम से, यूग्लिसेंट मिक्स के नाम से, नोमिक्स के नाम से, तीन नाम से आता है। उससे भी ऊपर जो सबसे बेस्ट प्रीमिक्स इंसुलिन आती है उसे बोलते हैं राइजोडेग। इसमें क्या होता है कि लॉन्ग एक्टिंग होती है analogue insulin and short acting भी होती है एनालॉग इंसुलिन। तो कोई दिक्कत है क्या? हाँ ठीक है, अच्छा मुझे लगा कोई गड़बड़ है। अच्छा, तो देखिए क्या होता है कि जो प्रीमिक्स एनालॉग इंसुलिन आती है उसकी कॉस्ट होती है करीब सात सौ से आठ सौ रुपये का एक पेन फिल मिलता है, जो तीन सौ यूनिट होता है उसमें। जबकि राइजोडेग जो सबसे कॉस्टली है आज के डेट में, मोस्ट कॉस्टली प्रीमिक्स इंसुलिन है, जिसका करीब एक हज़ार पचास रुपये का एक रिफिल मिलता है तीन सौ यूनिट का। तो आखिर महंगा इंसुलिन से फ़ायदा क्या होगा? तो आप सब जान लीजिए, चाहे इंसुलिन कितनी भी महंगी हो, हर इंसुलिन के एक यूनिट काम बराबर करता है। एक यूनिट चाहे आप ह्यूमन इंसुलिन ले लो, या एक यूनिट आप प्रीमिक्स एनालॉग इंसुलिन ले लो, या एक यूनिट ऑफ राइजोडेग ले लो, सबकी एक यूनिट बराबर शुगर कम करती है। फिर इतनी कॉस्ट इतनी महंगी क्यों? तो आप जान लीजिए, जितनी महंगी इंसुलिन आते हैं, क्या होता है कि हमारा जो कॉस्टली इंसुलिन क्या होता है कि ऐसा बनावट होती है कि वो शुगर लोग चांस कम होता है। अक्सर क्या होता है, जो ह्यूमन इंसुलिन होती है हमारी, जो मिक्सटार्ड, ह्यूमन थर्टी सेवेंटी, इंसुमान या इंसुलिन थर्टी सेवेंटी, इसमें क्या होता है कि नाश्ते के तीन से चार घंटे बाद या दोपहर में पाँच से सात बीच में या डिनर से पहले या रात को या रात को बारह से तीन बजे शुगर लो खतरा होता है, क्योंकि इसकी शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन जो है थोड़ा छः घंटे काम करती है, लंबा काम करती है। जबकि हमारी premix analogue insulin like Humalog mix, Euglucin mix, Novomix का शुगर लो चांस घट जाता है। इक्वल कंट्रोल होगा पर शुगर लो चांस कम हो जाए, क्योंकि इसका जो रैपिड एक्टिंग इंसुलिन होती है, शॉर्ट एक्टिंग वाला कंपोनेंट है, वो केवल तीन से चार घंटे काम करता है। तो आपको नाश्ता करने के बाद अगर खाने में देर भी कर दोगे तो शुगर लो चांस घट जाएगा। बट चूँकि इवन एनालॉग इंसुलिन के अंदर भी एक तो रैपिड एक्टिंग इंसुलिन जो तीन घंटे काम करता है, बट जो इंटरमीडिएट एक्टिंग सेवेंटी परसेंट होता है वो करीब छः घंटे बाद पीक करता है। तो इस इंसुलिन के साथ भी ह्यूमन इंसुलिन की तुलना में शुगर लो चांस कम है, बट इसके अंदर भी क्या होता है कि नाश्ते के तीन चार घंटे बाद या डिनर से पहले या रात बारह से तीन बीच में शुगर लो चांस कंपेरेटिवली ह्यूमन इंसुलिन की तुलना में कम है, पर राइजोडेग तुलना में ज़्यादा है। इन तीनों इंसुलिन में राइजोडेग का सबसे लोवेस्ट शुगर लो चांस होते हैं। मान लो कोई आप फास्टिंग शुगर सौ लाना चाहते हो आप, तो अगर फास्टिंग शुगर सौ लाओगे तो आपको ह्यूमन इंसुलिन से महीने में दो बार शुगर लो होगा। नो मिक्स ह्यूमालॉग या नो यूलिसन मिक्स से महीने में एक बार होगा, जबकि राइजोडेग से लोगे अगर सौ लाओगे खाली पेट तो साल में एक दो बार होगा, बहुत ही कम चांस होता है। तो महँगी इंसुलिन इफेक्ट अच्छा नहीं करती है, कंट्रोल अच्छा नहीं करेगी, सेफ्टी बढ़ जाएगी, शुगर लो चांस घट जाएंगे और कभी खाने में देर भी कर दोगे तो शुगर लो नहीं करेगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि क्या होता है, राइजोडेग के अंदर जो रैपिड एक्टिंग इंसुलिन होता है जो केवल तीन घंटे काम करता है, आपने नाश्ता किया उसके पहले लगाया, तीन घंटे बाद उसका असर खत्म हो गया। इसका जो बेसल इंसुलिन होता है जो सेवेंटी परसेंट पोर्शन होता है वो लगने के बाद फ्लैट काम करता है, उसका कोई पीक नहीं होता है। जबकि हमारा ह्यूमन इंसुलिन और प्रीमिक्स एनालॉग इंसुलिन का करीब चार से छः घंटे पीक होता है, जिसकी वजह से लंच से पहले या डिनर से पहले या रात सोने से पहले, सॉरी रात को बारह से तीन बजे शुगर लो खतरा होता है। तो राइजोडेग का बेसल इंसुलिन चूंकि एकदम फ्लैट होता है, इसका कोई पीक नहीं होता है, plus day to day variability, माने आज आपने बीस रात बीस जॉब होगा, कल भी बीस जॉब होगा, जबकि हमारे ह्यूमन इंसुलिन के अंदर ट्वेंटी परसेंट जॉब वेरिएबिलिटी होता है। आपने Mixtard human thirty seven Insuman लगाओगे, मान ट्वेंटी लगाए तो आज ट्वेंटी पूरा जॉब होगा, अगली बार ट्वेंटी पर कम है, हो सकता सोलह जॉब हो, कितने अठारह जॉब हो, तो आपको शुगर फ्लक्चुएट होता रहेगा। जबकि हमारी जो premix mix analogue insulin like Novomix, Humalog, Glulisine mix, उसकी वेरिएबिलिटी उससे थोड़ा कम होती है, पर फिर भी उसमें दस परसेंट आसपास होती है। तो इसलिए कॉस्टली इंसुलिन इफेक्टिव मोर नहीं है, बट शुगर लो चांस कम होता है। प्लस कंपेयर टू ह्यूमालॉग या ह्यूमन इंसुलिन की तुलना में इसका चूंकि रैपिड इंसुलिन बहुत लगाने में विद इन वन आवर पीक पहुंच जाता है, तो इसका पीपी कंट्रोल अच्छा आता है। तो आपको राइजोडेग से सेम कंट्रोल आएगा या इवन पीपी बेटर कंट्रोल आएगा खाने के बाद, इवन फास्टिंग तो बेटर कंट्रोल आएगा, क्योंकि इसका बेसल इंसुलिन थोड़ा लॉन्गर एक्टिंग होता है, तो इससे बेटर कंट्रोल आएगा fasting PP both with lower हाइपोग्लाइसीमिया रिस्क। प्लस देखा गया कि लॉन्ग टर्म में जब आ, कुछ दिन बाद क्या जब शुगर कंट्रोल अच्छी होती है तो इवन कभी कभी इंसुलिन रिक्वायरमेंट भी देखा है कुछ स्टडी में कि कंपेयर टू ह्यूमन इंसुलिन और प्रीमिक्स एनालॉग इंसुलिन तुलना में टेन परसेंट इंसुलिन रिक्वायरमेंट कम देखेगी स्टडी में पाई गई है। तो आप सब जान लो महँगी इंसुलिन से सेफ्टी बढ़ जाती है, शुगर लोग चांस घट जाते हैं, वेट गेन के चांस घट जाते हैं, पर अक्सर जो है अधिकांश लोगों में डोज बहुत कम नहीं होता है। कोई हमारे सामने पेशेंट बैठे हो वो पहले थर्टी फाइव मिनट सुबह थर्टी फाइव शाम लेते थे तो उनका फास्टिंग वन ट्वेंटी रहता था। अब वो राइजोडेग इंसुलिन स्टार्ट के थर्टी सुबह थर्टी शाम ले रहे हैं, अब उनका फास्टिंग वन फोर्टी आ रहा। तो उनका क्वेश्चन कि भाई इतना महँगा इंसुलिन ले रहा हूँ, उसे तीन गुना महँगा है बट कंट्रोल आया नहीं हमारा। तो भाई साहब ने डोज कम लगाया आपने, और आप थर्टी फाइव वो लगाते हैं, थर्टी क्यों थर्टी फाइव लगाएंगे आप? तो आप डेली शुगर चेक करिए खाली पेट एक सौ बीस से ऊपर आए, एक एक बढ़ाते आइए जब तक शुगर आपका एक सौ बीस ना आ जाए। एक जब एक सौ बीस खाली पेट आ जाए तो थोड़ा और एक एक कर बढ़ाइए, एक दिन दो दिन छोड़कर। अल्टीमेटली इसको राइजोडेग बड़ा सेफ इंसुलिन होता है। इसके साथ आप चाहे तो आप इवन हंड्रेड नाइन्टी इवन एटी फाइव तक ला सकते हैं और शुगर लोग चांस ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। जबकि हमारी प्रीमिक्स एनालॉग इंसुलिन जो होती है हमारे लाइक नोमिक्स, ह्यूमालॉग मिक्स या या यूग्लिसिन मिक्स, इसमें क्या होता है कि अगर जैसे शुगर हंड्रेड कमाने लगती है तो शुगर लो रात को होने लगती है या नाश्ते में होने लगती है। जबकि इसके अगेंस्ट जो हमारी ये human insulin thirty seventy, Mixtard, Insuman thirty seventy, Insugen, Wosulin thirty seventy, human insulin के साथ जहाँ ब्लड शुगर फास्टिंग और आप हंड्रेड टेन से नीचे लाओगे तो आपको हफ्ते में या महीने एक दो बार शुगर लो रात होने खतरा बढ़ जाता है। तो अगर टाइट कंट्रोल करना है तो आपको राइजोडेग बेस्ट है। उसके बाद उससे नीचे आएगा हमारा premix analogue insulin like Novomix, Humalog mix, Euglucon mix, वो सेकंड बेस्ट है। और very tight control fasting below hundred लाना आपको या H B one C below seven लाना है तो human insulin like Mixtard thirty seventy, Insuman twenty five seventy, Insugen के साथ लाना लगभग असंभव है, क्योंकि इनके साथ साथ जहाँ फास्टिंग सौ से नीचे आएगा आपका रात शुगर लो खतरा बढ़ता जाएगा। इवन पोस्ट प्रेंडियल अगर आप हंड्रेड एटी नीचे लाओगे तो आपको ढाई तीन घंटे बाद शुगर लो चांस बढ़ जाएगा, प्लस वेट गेन भी बढ़ने लगता है। तो गुड कंट्रोल के लिए राइजोडेग बेस्ट है, सेकेंड बेस्ट आपका प्रीमिक्स एनालॉग इंसुलिन है, पर ध्यान रखना पड़ेगा आपको डोज टाइट्रेट करना पड़ेगा। भाई अगर एक हमारी सिंपल जो रोटी होती है, फाइव स्टार होटल लीजिए, एक रोटी मिलती है सौ रुपये की, सेम रोटी एक अच्छे रेस्टोरेंट मिलेगा आपको जो सिटी में, वहाँ मिलेगी बीस रुपये की। सेम रोटी ढाबे खरीदेंगे आप तो वहाँ मिलेगी चार रुपये की। सारी रोटी पेट सेम भरा भरेंगी, सेम उसमें न्यूट्रिशन है, पर फ़ायदा क्या है, बड़े जब जाएंगे वहाँ सफाई होगी, हाइजीनिक होगा, उसमें मिलावट नहीं होगी, तो ऐसा नहीं कि आपको फाइव स्टार होटल की रोटी एक से पेट भर जाएगा। अगर आप रोज़ तीन रोटी खाते हैं तो वहाँ की रोटी तीन ही खानी पड़ेगी आपको। तो कॉस्टली इंसुलिन सेफ होती है, शुगर लो चांस कम होते हैं, वेट बढ़ने चांस कम होते हैं, पर डोज पूरी लगानी पड़ेगी। तो आई होप नॉलेज मिला कि कॉस्टली और सस्ती इंसुलिन फ़र्क क्या होता है। और वीडियो अच्छा लगे इसको लाइक करिए, हमारे चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो शेयर करिए। धन्यवाद।